Hello friends, IICT institute की एक नई वीडियो पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की यह वीडियो iibf examination से संबंधित वीडियो है। इस वीडियो में हम आपको iibf की तैयारी करवाने वाले हैं। दोस्तों, आशा करते हैं कि आप हमारी पिछली iibf की वीडियो देखकर आपको उनसे काफ़ी अच्छा लाभ प्राप्त हो रहा होगा और काफ़ी भाई हमारी वीडियो देखकर पास भी हुए होंगे। तो दोस्तों, आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि iibf की प्लेलिस्ट में जितनी भी हमारी वीडियोज पड़ी हुई है, अगर आप उनको देखकर एग्ज़ाम देने जाते हैं तो मैं वादा करता हूं कि आप सफल होंगे। और दोस्तों, अगर आप iibf examination की पीडीएफ पाना चाहते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल पर iibf exam की पीडीएफ लिंक प्रोवाइड करा दी गई है। दोस्तों, पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आपको उसमें कुछ थोड़ा सा शुल्क देना होगा, जो हमने लिंक में आपको बताया हुआ है। तो इच्छुक भाई बहन जो भी iibf की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम के चैनल पर जाकर टेलीग्राम पर ज्वाइन कर iibf की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो देखने के बाद अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे पहला क्वेश्चन हमें प्राप्त हुआ है। पहला क्वेश्चन में कह रहा है दोस्तों, कुछ एक बैंकों को एक आंतरिक लोकपाल नियुक्त करने की सलाह दी गई है जो कहलाता है। कुछ एक का मतलब कुछ, यानी some of the bank some have been advised to appoint an internal ombudsman who is called. तो जो कुछ बैंक हैं उनके लिए एक आंतरिक लोकपाल नियुक्त करने की सलाह दी गई है, तो उनको क्या कहा जाता है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है। तो जो आ, कुछ बैंकों में आंतरिक लोकपाल नियुक्त करने की सलाह दी गई है और उनको क्या कहते हैं, उनको कहा जाता है शिकायत निवारण प्रणाली, ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर। यानी जो भी ग्राहक की शिकायत है उनके समाधान के लिए एक शिकायत निवारण प्रणाली या शिकायत निवारण अधिकारी एक बैठाया गया है जो सलाह देंगे आपको, ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर बैठाए गए हैं। तो इस क्वेश्चन में आपको चौथा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यही आपको आंसर के रूप में चुनना है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, जब कोई ग्राहक बैंक में खाता खोलकर उसमें धनराशि जमा करता है तो बैंक और उसके ग्राहक के बीच वाला संबंध बनता है। When a customer deposits money by opening an account with the bank, the relationship between the bank and his customer is that of. यहाँ पे कह रहा है बैंक और ग्राहक के बीच संबंध। तो जब कोई कस्टमर बैंक में खाता खोलकर उसमें धनराशि जमा करेगा तो क्या करेगा कस्टमर, क्या करेगा, देगा, क्या देगा, पैसा देगा, और बैंक क्या करेगा, लेगा। तो ग्राहक, बैंक और ग्राहक के बीच संबंध क्या होगा, तो बैंक एक प्रकार से क्या हो जाएगा, लेनदार होगा, लेने वाला, और ग्राहक जो होगा वो देनदार हो जाएगा, देने वाला। ठीक, तो आपको लेनदार देनदार ऑप्शन सेलेक्ट करना है, पहला नंबर। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, बीमार या वृद्ध या अक्षम दृष्टिबाधित खाता धारकों को बैंकिंग सुविधाएँ प्रदान करने के लिए बैंकों द्वारा कार्यान्वित किया जाने वाला या किए जाने वाले महत्वपूर्ण दिशा निर्देश निम्नलिखित में से कौन सा है। नंबर एक कहता है, ऐसे व्यक्तियों के अंगूठे या पैर के अंगूठे के निशान की पहचान दो स्वतंत्र गवाहों द्वारा की जाने चाहिए, जिनमें से एक बैंक का अधिकारी होना चाहिए। तो दोस्तों अंगूठे या पैर का निशान तो नहीं लगता है कहीं भी, तो इसलिए ये तो गलत होगा। दूसरा कह रहा है, यदि ऐसा व्यक्ति बैंक में शारीरिक रूप से उपस्थित होने में असमर्थ है तो दो स्वतंत्र गवाहों द्वारा विधिवत पहचान किए गए चेक या आहरण पर्ची पर एक चिन्ह प्राप्त किया जाना चाहिए। नंबर तीन कहता है, यदि ऐसा ग्राहक उपरोक्त बिंदु एक और दो के आधार पर किसी व्यक्ति को पैसे निकालने के लिए निर्दिष्ट करता है तो बैंक द्वारा ऐसे ग्राहक की ओर से पैसे निकालने वाले व्यक्ति से अपना हस्ताक्षर प्रस्तुत करने के लिए कहा जाना चाहिए।
चौथा कह रहा है मौजूद सभी मौजूद।
चौथा कह रहा है, सभी मौजूदा एटीएम, भावी एटीएम रैंप के साथ होने चाहिए ताकि व्हील चेयर उपयोगकर्ता दिव्यांग व्यक्ति उन तक आसानी से पहुँच सके। तो दोस्तों इसमें क्या कह रहा है, इसमें पहला ऑप्शन तो गलत होगा क्योंकि पैर के अंगूठे तो लगेंगे नहीं, और एटीएमों में आप देखेंगे कि व्हील चेयर की जगह नहीं होती है क्योंकि एटीएम उस हिसाब से बंद बनाए जाते हैं। तो इसलिए आपको इस क्वेश्चन के दूसरा और तीसरा वाला ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यही ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, यही क्वेश्चन आपका क्वेश्चन का आंसर सही होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, चेकों और बिलों की वसूली के मामले में ग्राहक के साथ बैंक का संबंध वाला होता है। In case of collection of cheques and bills the relationship of banks with the customer is that of. तो जब चेक और बिल की वसूली की जाती है तो उस टाइम में ग्राहक के साथ बैंक का जो संबंध होता है वो कौन सा होता है ये बताना है। तो वो संबंध होता है देनदार के रूप में बैंकर और लेनदार के रूप में ग्राहक। ठीक है, देनदार के रूप में बैंकर और लेनदार के रूप में ग्राहक, banks as debtor and customer as creditor. यही ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी सेवाएं इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से प्रदान की जाती हैं? आवर्ती जमा खाता खोलना, शेयर बाजार में ट्रेडिंग और चेक भुगतान रोको। तो दोस्तों अंग्रेजी में क्वेश्चन आपको मिलेगा, which of the following service is provided through internet banking. पहला कह रहा है ओपनिंग ऑफ आरडी अकाउंट, तो ये तो ऑनलाइन मिलता है। ट्रेड इन स्टॉक मार्केट, ये भी ट्रेड कर सकते हैं। स्टॉप चेक पेमेंट, ये भी ऑप्शन आपको मिलेगा आपकी नेट बैंकिंग पर। तो आप अपनी नेट बैंकिंग पे आरडी या अकाउंट खोल सकते हैं या फिर शेयर मार्केट में भी जा सकते हैं या स्टॉप चेक पेमेंट यानी अपना खाता चेक का जो भुगतान होता है वो भी रोक सकते हैं। तो इसलिए आपको पहला, दूसरा और तीसरा ये वाले ऑप्शन के घा नंबर का ऑप्शन चूज करना है, यही ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। अगला कह रहा है आईएमपीएस वित्तीय लेन देन के लिए प्रयुक्त डिजिटल प्रणालियों में से एक है। आईएमपीएस का पूर्ण रूप क्या है? दोस्तों IMPS is one of the digital modes for financial transaction. IMPS stands for. तो यहाँ पे कह रहा है कि आईएमपीएस वित्तीय लेन देन के लिए एक प्रमुख प्रयुक्त डिजिटल प्रणालियों में से एक है। आईएमपीएस का पूर्ण रूप क्या होता है? तो मैं बताना चाहूँगा कि आईएमपीएस का जो पूर्ण रूप होता है वो होता है immediate payment service. Immediate payment service यानी इसके माध्यम से जब भी हम पेमेंट लगाते हैं तो तुरंत दो सेकंड के अंदर ये पैसा सामने वाले बंदे के पास पहुंच जाता है जहां हम भेजना चाहें। इमीडिएट पेमेंट सर्विस ये जो है आईएमपीएस का पूर्ण रूप होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कारोबार प्रतिनिधि एजेंट बीसीए के लिए सॉफ्ट स्किल नहीं है? Which one of the following is not a soft skill for a business correspondent agent BCA. तो जो बीसीए होते हैं, बिजनेस करस्पॉन्डेंट एजेंट होते हैं, उनके लिए कह रहा है कि सॉफ्ट स्किल कौन सा नहीं है। तो जो ध्यानपूर्वक सुनना, ये तो बीसीए का कर्तव्य है। सकारात्मकता भी होनी चाहिए, आत्मविश्वास भी होनी चाहिए, और कह रहा है दस वर्ष का अनुभव, टेन ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस। तो बीसीए के लिए अनुभव की कोई ज़रूरत नहीं, उनके पास ये गुण होना चाहिए, इतना ही काफ़ी है। दस वर्ष का अनुभव वाला आपको सेलेक्ट करना है ऑप्शन, सॉफ्ट स्किल नहीं है के रूप में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत नेट प्रोग्राम, यहाँ पे ब्लैंक जगह है, के अधीन आरंभ की गई एक योजना है। Bharat net programme is one of the scheme launched under. तो जो भारत नेट प्रोग्राम चालू किया गया था वो डिजिटल इंडिया अभियान के तहत चालू किया गया था। ये एक महत्वपूर्ण योजना है डिजिटल इंडिया अभियान। इस क्वेश्चन का ऑप्शन रहेगा डिजिटल इंडिया कैंपेन, आपको यही चूज करना है।
यही आपका सही ऑप्शन होगा, सही आंसर माना जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत बैंक को ग्राहक के खाते से संबंधित किसी भी जानकारी को वैधानिक रूप से प्रकट करने की आवश्यकता नहीं है। Which one of the following act bank is not required to statutory disclose any information about the customers account. तो इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा अधिनियम बनाया गया है जो जिसके तहत बैंक को ग्राहक के खाते से संबंधित किसी भी जानकारी को वैधानिक रूप से प्रकट करने की आवश्यकता नहीं है। तो वो अधिनियम कौन सा है? वो अधिनियम है आपका बैंकार बही साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे का। इसी अधिनियम के तहत किसी भी बैंक को ग्राहक के खाते से संबंधित किसी भी जानकारी को वैधानिक रूप से प्रकट करने की आवश्यकता नहीं है। अगर कोई ग्राहक कहेगा कि मुझे दिखाओ तो बैंक चाहेगा तो वो नहीं दिखा सकता। बैंकर्स बुक एविडेंस एक्ट 1891, यही ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है तीसरे नंबर का। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है नाबार्ड ने ऋण के माध्यम से विकास के पाँच सिद्धांतों का प्रचार करने के लिए वीवीवी कार्यक्रम शुरू किया। तो नाबार्ड के द्वारा एक कार्यक्रम शुरू किया गया था, कौन सा? वीवीवी। अब कह रहा है आगे कि वीवीवी का पूर्ण रूप क्या है। NABARD in 1982 has started VVV programme to propagate the five principles of development through credit. What does VVV stands for? तो यहाँ पे ये भी कह रहा है कि नाबार्ड ने ऋण के माध्यम से विकास के पांच सिद्धांतों का प्रचार करने के लिए एक वीवीवी नाम का कार्यक्रम शुरू किया, लेकिन कह रहा है कि वीवीवी का पूर्ण रूप क्या है। तो दोस्तों वीवीवी का पूर्ण रूप आपको भी पता हो गया होगा, रिपीटेबल क्वेश्चन है। वीवीवी का पूर्ण रूप है विकास वॉलंटियर वाहिनी। विकास वॉलंटियर वाहिनी, यही वीवीवी का पूर्ण रूप होगा। ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपको चूज करना है, विकास वॉलंटियर आप वाहिनी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक अधीर ग्राहक से निपटने के लिए संभावित रणनीति क्या हो सकती है। What can be a likely strategy to deal with an impatient customer. तो जो अधीर ग्राहक होते हैं, यानी जिनके पास धीरज नहीं होते कह सकते हैं, उनसे जो बीसी होते हैं उनसे निपटने के लिए कह रहा है कि क्या करना चाहिए। तो जो अधीर ग्राहक होगा तो उनके पास धीरज तो होगा नहीं, उनको यानी एक प्रकार से कहें कि उनको रुकने के लिए ज़्यादा समय होगा नहीं, वो चाहेंगे कि मैं आऊँ और तुरंत मेरा काम हो जाए। तो ऐसे ग्राहकों से क्या करना है, ऐसे ग्राहकों को शीघ्र से शीघ्र सेवा प्रदान करना चाहिए और देरी से बचा जाना चाहिए। बस यही कार्य है कि ग्राहक को ग्राहक का कार्य पूरा कर दो और आप उसको सेवा प्रदान करके उसका कार्य कर दीजिए, उसको आगे बढ़ाइए, देरी से आप बच जाएंगे। ठीक है, attend the customer as early as possible, delay should be avoided. जितनी जल्दी हो सके आप उसको उसका कार्य कर दीजिए, यही ऑप्शन आपको चूज करना है। चलिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारतीय रिजर्व बैंक, जो भारतीय रिजर्व बैंक है उसके द्वारा जमाकर्ता और शिक्षा जागरूकता निधि की स्थापना की गई है और सभी बैंकों को सलाह दी गई है कि वे ऐसे निष्क्रिय जमा खातों की राशि को इस निधि में अंतरित करें जिनका वर्ष या उससे अधिक समय से दावा या परिचालन नहीं किया गया। Depositor education and awareness fund has been credited by RBI and all banks have advised to transfer inoperative deposits account which have not been claimed or operated for a period of years or more to the fund. तो आरबीआई की एक नई गाइडलाइन आई है, उसमें कहा गया है कि ऐसे निष्क्रिय खाते जिनके माध्यम से कुछ वर्ष, यानी एक प्रकार से कहें कि कितने वर्ष या उससे अधिक समय से दावा या परिचालन नहीं किया गया है, तो उसमें आपको, इसमें हमें क्या चूज करना है, वर्ष। तो कितने वर्ष नहीं या उससे अधिक समय से दावा नहीं पर किया गया या परिचालन नहीं किया गया, तो वो है दस वर्ष। ये गाइडलाइन में निकला है कि दस वर्ष या उससे अधिक दस समय से दावा या परिचालन नहीं किया गया है कि वो खाते निष्क्रिय जमा खातों की राशि को उसमें अंतरित करें जिनका दस वर्ष या उससे अधिक की समय से दावा या परिचालन नहीं किया गया है। ये दस वर्ष वाला आपको चूज करना है, दस नंबर खा नंबर आपको ऑप्शन देना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कह रहा है ब्राउन लेबल एटीएम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। नंबर एक कह रहा है ये एटीएम प्रायोजक बैंक के ब्रांड और लोगों के तहत होंगे। नंबर दो कह रहा है बैंक एटीएम मशीन का मालिक होता है और उसका संचालन करता है, उसके बिलों आदि का भुगतान करता है। और नंबर तीन कह रहा है एक निजी कंपनी एक निजी कंपनी एटीएम के लिए नकदी और संयोजकता प्रणाली प्रदान करती है। यहाँ पे कह रहा है कि which one of the following statement is incorrect about brown label ATM. Number एक, the ATM owned under the brand and logo the sponsor bank. और नंबर दो कह रहा है a bank owns and operate the ATM machines pays its it. ठीक है, नंबर तीन कह रहा है a private company provides cash and connectivity system for ATM. तो नंबर एक में कह रहा है ये एटीएम प्रायोजक बैंक के ब्रांड और लोगों के तहत होते हैं, ये भी सही है। और दूसरा कहता है बैंक एटीएम मशीन का मालिक होता है और उसका संचालन करता है, उसके बिलों आदि का भुगतान करता है। तो जो बैंक होता है उसका मालिक होता है। और नंबर तीन कहता है एक निजी कंपनी एटीएम के लिए नकदी और संयोजकता प्रणाली प्रदान कर, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन में आपको ये वाला सिलेक्ट करना है, तीसरा नंबर केवल एक दो और तीन, ये आपको नहीं सिलेक्ट करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है एटीएम कार्ड, एटीएम कार्ड यहाँ पे जगह है के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, an ATM card can be use. तो एटीएम कार्ड किसके लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? एटीएम कार्ड केवल किसी एटीएम में लेन देन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, only for transaction at an ATM. व्यापारी के साथ बिक्री केंद्र डिवाइस पर लेन देन ये भी किया जाता है, for transaction at point of sale device with a permanent merchant. Number तीन कहता है हम इंटरनेट पर ऑनलाइन लेन देन, for online transaction on internet, ये भी किया जाता है। तो ये सारे कार्य एटीएम के माध्यम से ही किए जाते हैं, इसलिए आपको उपर्युक्त सभी चूज करना है, ऑल ऑफ एबव, ठीक है। चलिए अगला, चार्ज कार्ड के समान होता है। दोस्तों चार्ज कार्ड के समान क्या होता है यहाँ पे बताना है। A charge card is similar to a, तो चार्ज कार्ड जो होता है वो किसके समान होता है? Charge card is similar to a credit card, charge card credit card के समान होता है। ये विकल्प आपको चूज करना है, तीसरा नंबर यही होगा, चार्ज कार्ड क्रेडिट कार्ड के समान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड कारोबार प्रतिनिधियों द्वारा ग्राहक सेवा केंद्र के लिए आवश्यक है? नंबर एक कहता है प्रतिबद्धता, दो में सत्यनिष्ठा, तीसरा सामाजिक आर्थिक स्थिति। Which of the following checks from the criteria for appointment of a customer service point CSP by the BCs? Number एक कमिटमेंट, नंबर दो इंटीग्रिटी, नंबर तीन सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस। तो जो कारोबार प्रतिनिधि बीसी होते हैं उनके लिए तो प्रतिबद्धता आवश्यक होती है, यानी कमिटमेंट भी जरूरी है, इंटीग्रिटी भी जरूरी है और सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस भी जरूरी है, यानी उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति भी जरूरी है। तो आपको क्या चूज करना है, पहला, दूसरा और तीसरा, यही सारे गुण जो है कारोबार प्रतिनिधि बीसीए के लिए, कारोबार प्रतिनिधि जो सीएसपी होते हैं उनके लिए आवश्यक होते हैं। आपको चौथा ऑप्शन चूज करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है निम्न में लिखित में से कौन सा व्यवहारिक परिप्रेक्ष्य से इरादतन चूक करता, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं विलफुल डिफॉल्टर, का संकेत है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बार फिर से रिपीट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहारिक परिप्रेक्ष्य से इरादतन चूक करता का संकेत है, जिसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, विलफुल डिफॉल्टर। अंग्रेजी में मिलेगा question, which of the following is a sign of a wilful defaulter from a behavioural perspective. तो जो इरादतन चूक करता, जो यानी चाहे कि मैं चूक करूं, तो उनके पक्ष में कौन सा ऐसा संकेत है कि जिससे हम पहचान सकें ये इरादतन चूककर्ता का संकेत है। तो उनके लिए यही संकेत है कि वे किसी न किसी बहाने वसूली एजेंटों की कॉल का जवाब देने से बचते हैं।
जब भी उनको वसूली एजेंट कॉल करते हैं तो वो उनके जवाब देने के लिए डरते हैं, बच जाते हैं कि फ़ोन जाता है वो रिसीव नहीं करते हैं। यानी यही जो है विलफुल डिफॉल्टर का एक संकेत होता है। वे किसी न किसी बहाने वसूली एजेंटों की कॉल का जवाब देने से बचते हैं। They would avoid responding to the calls of the recovery agent on one pretext or another. ठीक है, यही आपको सेलेक्ट करना है कि वे किसी न किसी बहाने वसूली एजेंटों की कॉल का जवाब देने से बचते हैं। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा किसी बैंक का कर्तव्य नहीं है? Which one of the following is not the duty of bank. तो दोस्तों बैंक का कर्तव्य क्या नहीं है ये आपको बताना है, सही ऑप्शन देना है कि कर्तव्य क्या नहीं। तो बैंक का कर्तव्य होता है कि ग्राहक के खाते के बारे में गोपनीयता बनाए रखने का कर्तव्य, पासबुक खाता विवरण आदि जारी करने का कर्तव्य और चेक बिल आदि एकत्र करने का कर्तव्य। लेकिन कह रहा है ग्राहक की व्यावसायिक गतिविधियों को उसकी ओर चलाने का कर्तव्य, ये बैंक का कर्तव्य नहीं होता है कि duty to run the business activities of customers on his her behalf. तो ग्राहक की व्यावसायिक गतिविधियों को उसकी ओर चलाने का कर्तव्य बैंक का नहीं होता है। यही ऑप्शन आपको तीसरा नंबर चूज करना है। ठीक है, तीसरा ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि सक्रिय श्रवण बीसीए के लिए अच्छे संप्रेषण का एक महत्वपूर्ण पहलू है। नीचे दिए गए विकल्पों में से सक्रिय श्रवण के फायदे की पहचान करें। Active listening is an important aspect of good communication for ABC. Identify an advantage of active listening from the option below. तो जो सक्रिय श्रवण होते हैं बीसीए, सक्रिय श्रवण बीसीए होते हैं, उनके लिए अच्छे संप्रेषण का एक महत्वपूर्ण पहलू है। कह रहा है कि नीचे जो दिए गए फायदे हैं उनकी पहचान करें। तो सक्रिय श्रवण के लिए सबसे महत्वपूर्ण फायदा यही है कि ग्राहक की वास्तविक वित्तीय आवश्यकता को समझने में मदद मिलती है। जो सक्रिय श्रवण बीसीए होगा उसके मसाहत, उसके मदद से ग्राहक की वास्तविक वित्तीय आवश्यकता को समझने से में मदद मिलेगी। ये सक्रिय श्रवण बीसीए के फायदे की एक महत्वपूर्ण पहचान है। It helps to understand the customers actual financial need. ठीक है, इससे जो है ग्राहक की वास्तविक वित्तीय आवश्यकता को समझने में मदद मिलती है। ये सक्रिय श्रवण बीसीए का एक महत्वपूर्ण फायदा है। तो दोस्तों ये था iibf exam से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।